आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Google pay से कैसे mobile recharge करने से cashback मिलता है। Google pay में तो कोई वॉलेट नहीं है, इसलिए cashback का पैसा कहां जमा होता है वो भी इस वीडियो में हम देखेंगे। सबसे पहले Google pay ऐप को ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। उसके बाद रिवार्ड ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कीजिए। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रिवार्ड सेक्शन में कोई कूपन है कि नहीं। देख लीजिए, यहाँ पर mobile recharge का एक कूपन है जिसमें लिखा है कि अगर आप ये कूपन को यूज करके mobile recharge करेंगे तो चार रुपया से लेकर पचास रुपया तक आपको cashback मिल सकता है। मतलब मिनिमम चार रुपया और मैक्सिमम पचास रुपया आपको cashback मिल सकता है। तो आप रिडीम नाउ ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर मोबाइल नंबर को एंटर कीजिए। अगर मोबाइल नंबर आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में है तो आप यहाँ पर क्लिक करके मोबाइल की कॉन्टैक्ट लिस्ट से उस नंबर को सिलेक्ट कीजिए। तो मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद एरो बटन पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर देखना होगा कि आपने जो मोबाइल नंबर को एंटर किया है वो कौन सा कंपनी का है। देख लीजिए, मैंने यहाँ पर एयरटेल नंबर एंटर किया है, लेकिन यहाँ पर वी आई शो हो रहा है। तो इसको चेंज करने के लिए यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा कंपनी का है। उसके बाद सर्कल को सिलेक्ट करेंगे। आप कंटिन्यू करते ही थोड़ी देर लोडिंग होने के बाद इस तरह आ जाएगा। आप नीचे स्क्रॉल करके रिचार्ज प्लान का लिस्ट देख सकते हैं। तो इनमें से एक प्लान को सिलेक्ट करने के बाद पेमेंट का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद पे ऑप्शन पर क्लिक करते ही यूपीआई की पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर यूपीआई पिन एंटर करने के बाद राइट करेंगे और थोड़ी देर वेट करने के बाद रिचार्ज सक्सेसफुल हो जाएगा और एक कूपन भी मिलेगा। आप इस कूपन पर क्लिक करके ओपन कर लेते हैं या फिर आप होम पेज में रिवार्ड सेक्शन पर क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। अब ये नया जो स्क्रैच कार्ड मिला है इस पर क्लिक करके इसको इस तरह स्क्रैच करना है। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको कितना रुपया cashback मिला है। देख लीजिए, मुझे यहाँ पर चार रुपया cashback मिला है। ये जो चार रुपया cashback मिला है इसको कैसे यूज करेंगे, देख लीजिए नीचे लिखा है your reward will be credited to your bank account within seven days. मतलब ये cashback आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा सात दिन के अंदर। फिर आप उन पैसों को बैंक अकाउंट से यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कीजिए। Thank you.